दूसरा फिल्म को लेके जो सवाल उठ रहा है वो ये है कि इसमें कश्मीरी पंडितों के साथ जो हुआ, कश्मीरी हिंदुओं के साथ जो हुआ, उसको तो दिखाया ही जाना चाहिए, क्योंकि रिकंसिलिएशन के लिए भी पहली शर्त है truth, you have to face it. पर लोगों ने कहा कि Vivek Agnihotri की अपनी एक पॉलिटिक्स है और इसलिए उन्होंने सिर्फ उसी एक ही कालखंड की कुछ घटनाएं दिखाई जिसमें चुन चुन के चिन्हित कर करके कश्मीरी पंडितों को मारा गया, लेकिन उसी वक्त में जिन कश्मीरी मुस्लिमों को उन आतंकवादियों ने मारा उनके बारे में नहीं दिखाया गया। सिर्फ क्लोजिंग स्पीच में एक रिमार्क आता है।
बहुत अच्छा आपका सवाल है, बहुत ही उम्दा सवाल है। इसका जवाब भी I hope ईश्वर से प्रार्थना करता हूं लोग सुने और समझें, सिर्फ सुने नहीं, वाद विवाद नहीं, समझें इसको।
जी।
जब वर्ल्ड वॉर हुआ, बहुत सारे जर्मन लोग भी मारे गए थे, बहुत सारे नाजीज मारे गए थे, कई सारी औरतें जिनका कोई गुनाह नहीं था वो भी मारी गई अमेरिकन ट्रूप्स में और रशियन ट्रूप्स जब उनके ऊपर आया वो लोग।
हम्म हम्म
पर किसी भी होलोकॉस्ट फिल्म में उनका पॉइंट ऑफ व्यू नहीं देखा मैंने, एक बार भी किसी ने सवाल भी नहीं उठाया। हम सिर्फ नहीं, मैं आ रहा हूँ, ज्यूज पे फोकस करते रहे।
जी। हम्म
अगर वाकई में इतना आतंक और इतना सब मुस्लिम पॉपुलेशन के साथ हुआ तो आज भी वो वहाँ कैसे रहते हैं?
हम्म
कश्मीरी हिंदू क्यों नहीं रहते हैं?
हम्म
how come एक भी कश्मीरी हिंदू नहीं, एक आध कुछ होंगे इक्का दुक्का, पर कोई कश्मीरी मुस्लिम तो वहाँ से छोड़ के भाग के यहाँ नहीं आया।
हम्म
क्यों नहीं आया वो? अगर आतंक उसी इंटेंसिटी का दोनों पे हुआ, अगर कश्मीरी मुस्लिम
आप कह रहे हैं कि नस्ल को केंद्रित नहीं किया गया, कुछ व्यक्तियों को केंद्रित किया गया, इसलिए नहीं दिखाया।
जी किन व्यक्तियों को केंद्रित किया गया?
हम्म
जो ये कह रहे थे कश्मीरी हिंदुओं को मत मारो, जो कह रहे थे ये मेरे भाई जैसे हैं, जो कह रहे थे इनका क्या गुनाह है, जो कह रहे थे ये इस्लामिक टेररिज्म बर्बाद कर देगा कश्मीर को, उन लोगों को मारा गया।
हम्म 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 हम्म
दूसरे कौन से मुस्लिमों, और जो कहते हैं मुस्लिमों को मारा गया, ये किन मुस्लिमों को मारा गया?
हम्म हम्म
ये ओवरसीयर मुस्लिम को तो नहीं मारा, टीचर मुस्लिम को तो नहीं मारा, जो पुलिस में काम करते थे वो पुलिस वाले मारे गए।
हम्म हम्म क्योंकि वो स्टेट के हिस्से के तौर पे चिन्हित किया जाता है।
वो वो स्टेट के थे, वो जो प्रोटेक्ट कर रहे थे किसी बिल्डिंग को या किसी चीज को, मर गए उस चक्कर में। और टेररिस्ट लोगों का चाहिए तो मुस्लिम हो तुम कैसे स्टेट के लिए काम कर सकते हो?
हम्म
इसलिए जो मैक्सिमम नंबर ये जो बताते रहते हैं ये लोग झूठा फेक नैरेटिव, उसमें अधिकतर मैं अब बोल दूंगा अगर एट्टी परसेंट तो कल को मुझे ये फांसी पे लटकाएंगे, पर अमूमन जितने नंबर्स हैं वो सारे के सारे स्टेट गवर्नमेंट के लोग हैं।
हम्म
कोई एक बंदा है जो इलेक्शन कराने जा रहा है, उसको मार डाला, you know, कोई भारत सर सेंट्रल गवर्नमेंट का काम कर रहा है उसको मार, उनका यह कहना था तुम भारत सेंट्रल गवर्नमेंट से जिसका भी कोई कनेक्शन होगा उसको मारो,
हम्म हम्म हम्म। जो भी स्टेट इंडिया को रिप्रेजेंट करेगा।
मार दो उसको, चाहे फिर वो जो भी हो।
हम्म। हम्म।
उनका यह था सिर्फ कि जो अल्लाह को मानेगा, कुरान को मानेगा, सिर्फ वही आदमी यहां पे रहेगा और जो भारत सरकार के साथ जुड़ेगा उसको मार डालो। ये एक सीधा सीधा ब्लैक एंड व्हाइट में नैरेटिव है, उसमें कोई शक नहीं है, उसके एविडेंसेस हैं और एक नहीं दस लाख एविडेंसेस हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये जो लोग सवाल उठाते हैं, एक्चुअली सवाल उनसे उठाने जाने।
हम्म।
दूसरा, जो दूसरा पक्ष क्यों नहीं है, मैं बहुत सिनेमा के इंटरव्यूज देखता हूं।
हम्म। हम्म।
एक फिल्म आई रोजा, मैं आपको बताता हूं कश्मीर पे कौन कौन सी फिल्म।
जी।
रोजा उसी पीरियड में सेट है, उसमें कहां कश्मीरी हिंदुओं का जिक्र है?
हम्म। हम्म।
किसी ने मणिरत्नम साहब से कभी सवाल पूछा?
हम्म।
एक भी किसी जर्नलिस्ट की हिम्मत है जिसने पूछा?
हम्म।
उसके बाद फना, फिजा,
हम्म। मिशन कश्मीर।
मिशन कश्मीर, वो तो खुद कश्मीरी हिंदू है, उनने उस पीरियड की फिल्म बनाई और कश्मीरी हिंदुओं का जिक्र नहीं किया उनने उसमें।
हम्म। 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 हम्म।
और ये सारी फिल्में देखिए टेररिज्म को जस्टिफाई कर रही हैं किसी सटल, कोई सटल तरीके से, कोई ओवर्टली, कोई इनडायरेक्टली, कि भाई उस पर अत्याचार हुआ इसलिए उसने बंदूक उठा ली, उसकी बहन का रेप हो गया था इसलिए कर लिया, आर्मी वाले आए उसके बाप को उठा ले गए इसलिए उसने बंदूक उठा ली। कहीं ना कहीं जस्टिफाई करती रही। दलितों पे इतने अत्याचार होते हैं वो तो नहीं बंदूक उठाते हैं, कश्मीरी हिंदुओं पे इतना अत्याचार उनने तो बंदूक नहीं उठाई। एक एक एग्जाम्पल आप, मैंने इतना रिसर्च किया, मैंने कहीं हेट स्पीच तो लिखी होगी इन लोगों ने, वो भी नहीं मिली मुझे।
हम्म।
फिर अभी विशाल भारद्वाज साहब तो आपके यहाँ आए भी होंगे, शायद नहीं आए तो बुलाइए एक बार उनसे और उनसे सवाल उठाइए कि सर हैदर उसी पीरियड में सेट है तो आपने कश्मीरी हिंदुओं का जिक्र क्यों नहीं किया उसमें?
हम्म। हम्म।
अब पत्रकार आज के उनसे तो कोई सवाल उठाते नहीं है, एक सवाल नहीं पूछते।
हम्म। Vivek Agnihotri से सारे सवाल पूछ लेते हैं।
स्टीवन स्पीलबर्ग से पूछते नहीं। अभी नीचे मैं आपके यहाँ राहुल कंवल साहब के यहाँ था, राहुल का there are diverse views and this and that और ये वो और इतने मरे या उतने नहीं मरे।
हाँ।
मैंने कहा hang on hang on, Schindler's List से स्टीवन स्पीलबर्ग से कभी पूछ सकते हो ये सवाल?
हाँ। हाँ।
तो ये क्या, मैं जानना चाहता हूँ क्या स्टैंडर्ड्स हैं हमारे कि हम बाहर तो किसी से कोई नहीं पूछते, हैदर से नहीं पूछते, मिशन कश्मीर से नहीं पूछते, आ, रोजा से नहीं पूछते, तो Vivek Agnihotri से क्यों पूछते हो जो तो एविडेंस के साथ फिल्म बना रहा है?
हाँ।
तुमने तो काल्पनिक कहानियां घटी हुई हैं।
हाँ।
और जो आ, हैदर में जो कहते हैं ये एक किताब पे आधारित है, तो वो किताब मैंने पढ़ी, उस किताब में क्यों नहीं हिंदुओं का नाम और नेम और जिक्र है?
हम्म। हम्म।
वो तो कोई सवाल नहीं उठाता,
हम्म।
राइट? यह है हिपोक्रेसी, इसके खिलाफ लड़ता हूं मैं।
अच्छा। अच्छा जी।